Hello friend, welcome to my channel Tech and Investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि how to operate soundbar और home theater with TV remote. जी हाँ फ्रेंड्स, आप अपने home theater को या soundbar को आप अपने Tv Remote से कैसे ऑपरेट कर सकते हैं। होता है कभी कभी दो दो remote ऑपरेट करने में अच्छा नहीं लगता, तो उसके लिए आप अपने Tv Remote से ही आप अपने soundbar या home theater के वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ फ्रेंड, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो फ्रेंड सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि आप अपने टीवी के साथ home theater या soundbar को अटैच किए हैं, वो ऑप्टिकल केबल से किए हैं कि HDMI ARC cable से किए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, HDMI ARC मतलब ऑडियो रिटर्न चैनल, उससे आप अगर कनेक्ट करेंगे आप अपने home theater या soundbar को टीवी से, आप अपने टीवी के remote से home theater या soundbar को ऑपरेट कर सकते हैं। ये काफ़ी कन्वीनियंट है और टीवी में क्या सेटिंग करना पड़ेगा उसके लिए भी हम बात करेंगे। HDMI ARC enable home theater या soundbar को आप ARC से कनेक्ट कर दीजिए, बाकी टीवी के पोर्ट में आप ARC port में इंसर्ट कर दीजिए। और टीवी में क्या सेटिंग करना पड़ेगा फ्रेंड्स, ये MI TV X Pro है, यहाँ पे आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आ जाने के बाद यहाँ पे चैनल एंड इनपुट्स है, यहाँ पे आपको इनपुट्स दिखेगा। राइट साइड में यहाँ पे आपको HDMI control देखने को मिलेगा। जी हाँ friends, turn on to make CEC and ARC available, तो इसको आपको टर्न ऑन रखना है हमेशा। जी हाँ फ्रेंड्स, इसको हमेशा ऑन रखना है, तभी जब भी ARC available होगा टीवी के साथ तो ये ऑटो डिटेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब ये soundbar को आप देखिए, इस वॉल्यूम को हम ये Tv Remote के वॉल्यूम से हम इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज़ हो रहा है। आप ये देख पा रहे हैं, ये टीवी का remote है और ये home theater है। इसका हम वॉल्यूम कम ज़्यादा करते हैं Tv Remote से। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये कम ज़्यादा हो रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने Tv Remote से आप अपने home theater को या soundbar को ऑपरेट कर सकते हैं, साउंड लेवल कम ज़्यादा कर सकते हैं with HDMI ARC data cable. जी हाँ friends, HDMI ARC data cable connect होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please tech and investment channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा।